कश्मीर पाकिस्तान नहीं बनेगा, ये स्टेटमेंट है jammu kashmir के पूर्व मुख्यमंत्री Farukh Abdullah जी का। क्यों स्टेटमेंट दिया है, क्या घटना हुई है, क्या सारी चीजें हैं, क्या पृष्ठभूमि है, सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त शुभम सिसोदिया और let's crack UPSC CSE Hindi पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। कंटेक्स्ट बताएं तो दरअसल आपको पता होगा कि रविवार को jammu kashmir में एक पाकिस्तान द्वारा प्रायोजित जो आतंकवाद है, इसके तहत एक बड़ा हमला हमें देखने को मिला है। उसमें लगभग सात लोगों की डेथ हमें देखने को मिली है, जिसमें से छह मजदूर और एक डॉक्टर की हत्या जो है हमें देखने को मिली है। अब ये जो अटैक करा गया है पाकिस्तान के आतंकवादियों के द्वारा, ये अटैक बेसिकली हम एक जो हमारी टनल है, एक सुरंग है, उस सुरंग के ऊपर करा गया है। अब पाकिस्तान के जो आतंकी हैं उनके द्वारा इसी टनल को क्यों टारगेट करा गया है, ये सबसे बड़ा मुद्दा है। क्योंकि भारत के लिए इस टनल का जो स्ट्रेटेजिक रिलीवेंस है बहुत ज़्यादा रणनीतिक महत्व है और जो आतंकी हैं वो बहुत ज़्यादा नर्वस हैं इस चीज़ को लेके, बहुत ज़्यादा चिंता में है कि अगर ये टनल फंक्शन में आ गई तो फिर उनके लिए बहुत बड़ी समस्याओं का सामना उनको करना पड़ सकता है। क्या है ये टनल, क्यों हुई हैं ये सारी चीज़ें, क्या क्या इंपॉर्टेंस है इस टनल का भारत के लिए और क्या चिंता के बिंदु हैं आतंकवादियों के लिए, सारी चीज़ें डिटेल में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं जो आतंकी घटना हुई है उसकी पृष्ठभूमि के बारे में। दरअसल jammu kashmir का जो गांदरबल जिला है वहां पर रविवार को एक निर्माण स्थल, और ये निर्माण स्थल वही है जिस सुरंग के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, वहां पर एक आतंकी हमला हुआ है और इसमें जो सात लोगों की मौत हुई है, जिसमें छह मजदूर और एक डॉक्टर, और ये सारे निहत्थे जो नागरिक थे, सिविलियंस थे, उनके ऊपर अटैक करा गया इन आतंकवादियों के द्वारा। यहाँ पर अगर हम मजदूरों के बारे में बात करें तो ये श्रीनगर लेह राष्ट्रीय मार्ग पर एक जो टनल बन रही थी, इस टनल के जो निर्माण परियोजना पर इस पर ये लोग काम कर रहे थे। और इस अटैक के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो 2019 में जब jammu kashmir को केंद्र शासित प्रदेश बनाया गया और अनुच्छेद 370 के तहत जब इसका विशेष दर्जा वापस लिया गया, तो इसके बाद पहली बार ये जो इतना बड़ा हमला है ये हमें देखने को मिला है। अब हम बात कर लेते हैं ये जो टनल है, जिस सुरंग के बारे में बात कर रहा था, इसका नाम है जेड मोर टनल। अब ये जेड मोर टनल क्यों इंपॉर्टेंट है वो तो देखेंगे, लेकिन इसकी पहले आप थोड़ी सी लोकेशन देख लीजिए। तो आपको जेड मोर टनल आप यहाँ पर अगर मैप पे देखेंगे तो आपको एग्जैक्टली यहाँ पे ये देखने को मिलेगी, एकदम सोनमर्ग के पास में। और इसका जो स्ट्रेटेजिक रिलीवेंस है, जो रणनीतिक महत्व है, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अब मैं आपको बताऊं इसका रणनीतिक महत्व इसलिए कि क्यों आतंकवादियों के द्वारा इसको हमला करने के लिए चुना गया, इसे ही क्यों टारगेट करा गया। तो जैसा मैंने बताया कि भारत के लिए इसका रणनीतिक महत्व बहुत ज़्यादा है और इससे आतंकवादियों की जो चिंता है वो बढ़ती जा रही है। अगर इसका नाम है जेड मोर टनल या फिर आप इसको सुरंग बोल सकते हैं, तो jammu kashmir को ये जो टनल है, jammu kashmir को पूरे भारत से जोड़ने के लिए जो 19 सुरंग और दर्रों के निर्माण की योजनाएं गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जा रही हैं, उनमें से एक है ये जेड मोर टनल। और इन 19 जो सुरंग हैं और जो हमारे दर्रे हैं, इनके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पच्चीस हजार करोड़ रुपए की जो राशि है इसको खर्च किया जा रहा है ताकि कनेक्टिविटी को बढ़ावा दिया जा सके। इसके साथ साथ ये जो सुरंग है इसकी लंबाई हमें साढ़े छह किलोमीटर देखने को मिलती है।
ये जो सुरंग है कंगान को सोनमर्ग से जोड़ेगी और जो कारगिल और श्रीनगर से सभी मौसम एवं परिस्थितियों में संपर्क इससे बना रहेगा। दोस्तों बात जब कारगिल की आ जाती है तो ये बहुत ज्यादा रणनीतिक महत्व का हमारा बिंदु हो जाता है, बिकॉज हम जानते हैं कि पाकिस्तान के द्वारा बार बार ये कोशिशें करी गई हैं कि कारगिल जैसा जो रणनीतिक पॉइंट है उस पर वो कार जो पाकिस्तान है वो अपना कब्जा कर सके। आ, हम देखेंगे जो कारगिल का युद्ध होता है उस टाइम पे भी ये कोशिश करी गई थी, लेकिन भारत के द्वारा उसे बहुत बेहतरीन तरीके से नकार दिया गया था। अगेन यही कोशिश करने के लिए, क्योंकि ये जो टनल है कारगिल के साथ जो हमारा कनेक्शन है वो हमेशा के लिए कह सकते हैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए हमारी जो कनेक्टिविटी है उसको बना देगी, उसको इंश्योर करेगी। अगर इसके साथ साथ हम बात करें तो जो कनेक्टिविटी है इसके साथ साथ इससे लाभ क्या होंगे, तो हम जानते हैं कि कारगिल और श्रीनगर वाले एरिया में जो हमारी मिलिट्री है उस मिलिट्री को हम इजीली डिप्लॉय कर सकते हैं किसी भी विकट परिस्थिति में, तो सेना के लिए पहुंच आसान हो जाएगी। उसके साथ साथ पर्यटन भी बढ़ जाएगा। हम जानते हैं jammu kashmir श्रीनगर वाला एरिया है पर्यटन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे वहाँ की जो इकोनॉमी है उसको भी बढ़ावा मिलता है। तो हमारा रणनीतिक रूप से भी महत्व है, आर्थिक रूप से भी ये जो पूरा पॉइंट है, ये सारी जो पूरी जो टनल बनने वाली है ये हमारे लिए ज़रूरी हो जाती है। इससे ओवरऑल जो jammu kashmir की अर्थव्यवस्था है इसको भी बढ़ावा मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं इस जो घटनाक्रम है, ये जो हमला है जिसके बाद जो Farukh Abdullah, जो कि अभी के जो अभी प्रेजेंट में जो मुख्यमंत्री हैं उमर अब्दुल्ला, उनके पिता हैं और फॉर्मर ऑलरेडी जो सीएम हैं वो रह चुके हैं ये jammu kashmir के, तो उनके द्वारा कुछ चीज़ें बोली गई हैं। उनके द्वारा पाकिस्तान को जो एक प्रतिक्रिया है वो प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने बोला है कि कश्मीर पाकिस्तान नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि उनके द्वारा ये बोला गया अगर पाकिस्तान भारत के साथ अच्छे मैत्रीपूर्ण संबंध चाहता है तो उसे यहाँ पर आतंकवादी जो घटनाएं हैं ये रोकनी पड़ेंगी। अब्दुल्ला ने यह भी कहा कि जब तक पाकिस्तान jammu kashmir में जो हत्याएं नहीं रोकेगा तब तक नई दिल्ली और इस्लामाबाद के बीच में किसी भी प्रकार की कोई बातचीत नहीं होगी। और दोस्तों आप लोगों ने देखा भी होगा कि कई बार भारत ने हर फॉर्म पे, हर प्लेटफॉर्म पे इस चीज़ को बोला है कि जब तक आतंकवाद को पाकिस्तान के द्वारा नहीं रोका जाएगा, आतंकवाद के साथ में किसी प्रकार की शांति वार्ता है उनको नहीं किया जाएगा। उनके द्वारा यह भी बोला गया कि ये जो हैवान हैं, जो कि आतंकवादी हैं, उनको क्या मिलेगा? क्या वे ये सोचते हैं कि यहाँ पाकिस्तान स्थापित कर सकते हैं? हम इसे कई वर्षों से देख रहे हैं कि वे आतंकवादी यहाँ आ रहे हैं और वो जहाँ पर एक्टिविटी, जो सारी एक्टिविटी उनके द्वारा यहाँ पर करी जा रही है, वो कोई सफलता उनको यहाँ पर भारत में आके नहीं मिल सकती, ये उनके द्वारा बोला गया। साथ में उनके द्वारा कुछ और जरूरी एक जो स्टेटमेंट है वो दिया गया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से अपील करी कि वो कश्मीर के लोगों को शांति से जीने दे और अपने पाकिस्तान के विकास पर और अपने पाकिस्तान में शांति स्थापित करने के लिए कोशिशें करे। उसके बाद सबसे ज़रूरी चीज़ है, उन्होंने ये बोली कि आपने उन्नीस सौ सैंतालीस के टाइम पे भी कवाली जो लड़ाके थे उनको भेजकर निर्दोषों की हत्या शुरू करी थी, लेकिन तब भी आप कुछ नहीं कर पाए थे।
अब आपको पता है जब भारत आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस के टाइम पे, तो उस टाइम पर पाकिस्तान के द्वारा जो प्रायोजित कबीलाई लड़ाके थे उनको अंदर भेजा गया था jammu kashmir पर कब्जा करने के लिए। लेकिन उस टाइम पर देखते हैं हम कि जो जवाहरलाल नेहरू और महाराजा हरि सिंह के बीच में जो विलय पत्र हस्ताक्षर होता है, उसके बाद जो कश्मीर में जो हमारी सेना के द्वारा कार्रवाई कराई जाती है, और लेकिन उस टाइम पर जब तक कबीलाई लड़ाके जिस एरिया में आ चुके थे, जिस एरिया पर कब्जा कर चुके थे, उसे हम आज जानते हैं पीओके के नाम से, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, जो कि पूर्ण रूप से भारत का हिस्सा है। तो ये पूरी न्यूज़ थी, ये पूरी इंफॉर्मेशन थी। ये इस जो टनल थी, ये जो सुरंग थी, ये सुरंग हमारे लिए रणनीतिक रूप से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थी, इसलिए हमारे द्वारा इसको बातचीत करना जरूरी था इसके लिए। अब अगर हम बात करें तो अगर आप UPSC CSE अगर 2025, 26 या फिर 27 में भी कोई एग्जाम देने वाले हैं तो आपके लिए जो खबर है ज़रूरी हो सकती है। आप अगर UPSC 2025 के एग्जाम देने वाले हैं तो आपको ये जो प्लस सब्सक्रिप्शन है ये आप इसे अवेल कर सकते हैं जस्ट इन 24,999 में। और ये जो बेसिकली आपको 12 महीने का प्लस 3 महीने का आपको एक्स्ट्रा जो एक्सटेंशन है, इसकी जो वैलिडिटी है वो देखने को मिलती है। उसके साथ आपको जो अगर आप UPSC 2026 के लिए टारगेट कर रहे हैं तो 18 महीने का एक्सटेंशन और 4 महीने का आपको एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा। इसी तरह के आगाज बैच है 2027 के लिए, ये बिल्कुल एकदम Foundation Batch है आपके लिए। अगर आप इनमें से किसी भी कोर्स के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप जो मेरा कोड है इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। द कोड इज शुभ फिफ्टी। जैसे ही आप ये कोड अप्लाई करेंगे आपको जो मैक्सिमम डिस्काउंट है ये आप इसको अवेल कर पाए होंगे। तो होपफुली ये जो इन्फॉर्मेशन है आपको अच्छी लगी होगी, सारी जो चीज़ें बताई गई हैं आपकी समझ में आई होंगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट में जय हिंद लिखना ना भूलें। Thank you very much, let's crack it.